Stock market में तेजी का सिलसिला बरकरार है। आज Sensex और Nifty 50 में एक बार फिर जोरदार रैली देखने को मिली और इसने अपने नए रिकॉर्ड हाई को छू लिया। Sensex की बात करें तो यह आज पहली बार बयासी हजार के पार निकल गया। वहीं दूसरी ओर Nifty 50 ने पहली बार पच्चीस हजार के लेवल को छू लिया। इस समय अगर आप निवेश के लिए बेहतर स्टॉक्स की तलाश में हैं तो यहाँ आपके लिए तीन स्टॉक्स सुझाए गए हैं, जिनमें Asian Paints, DLF और Tata Communication शामिल हैं। एसएमसी ग्लोबल सिक्योरिटीज के senior technical research analyst Kshitij Gandhi का कहना है कि इन शेयरों में निवेश करके आप पांच से छह हफ्तों में ही तगड़ा मुनाफा कमा सकते हैं। Asian Paints limited share technical research analyst Kshitij Gandhi ने Asian Paints के शेयरों में पांच से छह हफ्तों की अवधि के लिए खरीदारी की सलाह दी है और तीन हजार तीन सौ पचासी से चौंतीस सौ रुपए का टारगेट प्राइस तय किया है। उन्होंने निवेशकों को दो हजार आठ सौ पचास रुपए के लेवल पर स्टॉप लॉस रखने की सलाह दी है। इस समय ये स्टॉक जीरो दशमलव चार पांच फीसदी की बढ़त के साथ तीन हजार छियानवे दशमलव दो पांच रुपए के भाव पर ट्रेड कर रहा है। गांधी ने कहा, पिछले एक साल में शेयर पर काफी दबाव रहा है, जो तीन हजार पांच सौ से गिरकर करीब अट्ठाईस सौ पर आ गया। पिछले छह महीनों में ये दो हजार सात सौ पचास से तीन हजार पचास की ब्रॉडर रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है, जो अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से नीचे उतार चढ़ाव कर रहा है। इस एक्सटेंडेड कंसोलिडेशन फेज के बाद शेयर ने हाल ही में अपने 200 डे डीईएमए को पार करके और 3050 के प्रमुख रेजिस्टेंस लेवल को तोड़कर नए सिरे से तेजी दिखाई। इसलिए निवेशक 3050 से 3000 के लेवल के डाउनसाइड सपोर्ट जोन के साथ 3385 से 3400 के एक्सपेक्टेड अपसाइड के लिए शेयर को बाय, होल्ड, एक्यूमुलेट कर सकते हैं। DLF लिमिटेड शेयर एक्सपर्ट्स ने DLF लिमिटेड शेयर में खरीदारी की सलाह दी है। इसके लिए हजार से एक हजार बीस रुपए का टारगेट प्राइस और आठ सौ बीस रुपए का स्टॉप लॉस तय किया गया है। एक्सपर्ट्स को पांच से छह हफ्तों में टारगेट हासिल होने की उम्मीद है। DLF के शेयरों में आज एक दशमलव पांच पांच फीसदी की गिरावट आई और ये आठ सौ पचहत्तर दशमलव दो जीरो रुपए के भाव पर ट्रेड कर रहा है। गांधी ने कहा, पिछले चार महीनों में स्टॉक में लगातार गिरावट देखी गई है। कीमतों में नौ सौ पचास से सात सौ पचास तक करेक्शन हुआ है, जिससे डेली चार्ट पर लोअर हाई और लोअर लो का पैटर्न बना है। इसके बावजूद स्टॉक को अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पर सपोर्ट मिला और इसके बाद इसमें तेज उछाल देखा गया। इसे मीडियम चार्ट पर डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल की फॉलोइंग ट्रेंड लाइन के ऊपर एक ब्रेकआउट हुआ। Tata communication limited Tata communication के शेयरों को दो हजार एक सौ नब्बे से दो हजार दो सौ रुपए के टारगेट प्राइस के साथ बाय रेटिंग दी गई है, जबकि टारगेट प्राइस दो हजार एक सौ नब्बे से दो हजार दो सौ रुपए का है। स्टॉक के लिए एक हजार आठ सौ बीस रुपए का स्टॉप लॉस तय किया गया है। इस शेयर के लिए भी टाइम ड्यूरेशन पांच से छह हफ्तों का है। गांधी ने कहा, हाल ही में स्टॉक में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिला है, क्योंकि कीमतों में एक हजार नौ सौ पचास से एक हजार छह सौ पचास के ब्रॉडर रेंज में उतार चढ़ाव देखा गया, जबकि डेली चार्ट पर इसके 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पर मजबूत सपोर्ट देखा गया। हालांकि इस हफ्ते स्टॉक ने लंबे समय तक कंसोलिडेशन की अवधि के बाद एक हजार नौ सौ पचास के अपने रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर तक का नया ब्रेकआउट दिया। Nifty आउटलुक टेक्निकल एक्सपर्ट्स का कहना है कि Nifty 50 वर्तमान में पैटर्न के एक और हायर टॉप बनाने की राह पर है और पच्चीस हजार के साइकोलॉजिकल बियर की ओर बढ़ रहा है। गांधी ने कहा, अपकमिंग सेशन के लिए हमारा मानना है कि चौबीस हजार नौ सौ से चौबीस हजार आठ सौ का लेवल मजबूत सपोर्ट जोन के रूप में काम करेगा और जब तक हम इस जोन से ऊपर रहेंगे तब तक ट्रेंड बुल्स के फेवर में रहेगा। उन्होंने कहा कि पच्चीस हजार सौ और पच्चीस 24,200 के लेवल पर रेजिस्टेंस है, जबकि 24,900 और 24,800 के स्तर पर अहम सपोर्ट दिख रहा है। एक्सपर्ट्स ने 24,950 के करीब गिरावट पर खरीदने की सलाह दी और 25,200 के टारगेट के साथ 24,800 से नीचे स्टॉप लॉस रखने की सुझाव दिया है। बैंक Nifty पर गांधी ने कहा कि अभी तक इंडेक्स पिछले कुछ सत्रों से दबाव में है और इक्यावन हजार के आसपास बेस बनाने की कोशिश कर रहा है। हमें उम्मीद है कि इंडेक्स में कुछ कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा, क्योंकि पचास हजार से बावन हजार पाँच सौ जोन बरकरार है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इसका रेजिस्टेंस बावन हजार से बावन हजार पाँच सौ के लेवल पर और सपोर्ट पचास हजार पाँच सौ से पचास हजार के लेवल पर है। उन्होंने इक्यावन हजार के करीब गिरावट पर खरीदने और इक्यावन हजार आठ सौ के टारगेट के साथ पचास हजार पाँच सौ से नीचे स्टॉप लॉस लगाने की सलाह दी है।